प्रिशास्निक अमला और रेलवे महक में प्रिशास्निक अमला और रेलवे महक में ततपर्ता दिखाई तुरंथी मोबाइल वेन और अम्बुलेंस तमाम चीजें मौके पर पहुँँच गई और जो भी लोग वहाँ पर गायल थे उनको उपचार के लिए एस्पताल में भरती करा दिया गया लेकिन सबसे बड़ी बात किये है कि शुरुआती कई घंटों की जानकारी करने के बाद लोको पाइलेट ने जो बात कही है उसका कहना है कि वहाँ पर धमाके की आवास सुनाई दी थी अब सवाल यहाँ पर यह है कि यह हादसा है या साजिश इसको लेकर के सवाल खड़े हो रहे हैं और बकाइदा इसके लिए जाज कमिटी का गठन भी कर दिया गया है साथ की साथ उत्तरप्रदेश की एंटी टेरिस स्क्वेड एटी एस इस पूरे मामले की जाज करेगी और जो परते हैं वो खुल कर सामने आएंगी क्या आखिर डिब्रूगाड हैक्सप्रेस क्यों हादसे का शिकार हुई क्या कोच वहाँ पर हुआ था ये धमाके की आवाज का जिक्र जो लोको पाइलेट अपनी बात में कर रहे हैं आकिर ये धमाका कहां पर हुआ था क्या ट्रैक पर कोई धमाका हुआ था आसपास कोई धमाका हुआ था मुआफसे का मरहम जरूर लगा दिया गया है लेकिन सबसे बड़ी बात यहां पर गये है कि लगातार जिस तरीके से हम देख रहे हैं कि जब इस तरीके की घटनाएं सामने आती हैं तो जगजोर देती हैं लेकिन घटना के कई बिंदू यहां पर गये हैं लोको पाइलेट ने जिस तरीके की बात का जिक्र किया जो प्रित्रक्ष जर्षी वहां मौके पड़ थे वो जो बयान दे रहे हैं इन सब के बाद के सवाल जरूर खड़ा हो रहा है कि आकर इस हाथसे के पीछे की बड़ी वचे क्या है लेकिन जो खुलासा अपनी उजटीन यहां पर करने जा रहा है तो खुलासा अपने आप में बड़ा है सब को चोकाने वाला है सब कही न कहीं अब यह सोचेंगे कि आकर डिब्लूगर एक्स्प्रेस जो कि अपनी नियमित स्प्रीट से भी कम स्प्रीट में चल रही थी यानि कि आप समझे है ट्रेन की रफ्तार तेज नहीं थी जो बता रहे हैं पितर जर्शी की तेन बहुत तेज रफ्तार में नी चल लही थी तो जब तेर रफ्तार नहीं थी तो फिर उसके बाद जब धमाके की आवाज लोको पाइलेट को सुनाई दी तो अब यहाँ पर जब जाच होगी ATS तो उन तमाम परतों को खोलेगी कि यह क्या लोको पाइलेट को जो आवाजे सुनाई दी वो कहीं ने कहीं विस्पोर्ट के अधमाके की आवाज ट्रैक पर थी या ट्रैक से बाहर थी यह सबसे बढ़ी चीज है और इसको लेकर के जिस तरीके से जो पुलिस के अधिकारी हैं वो भी पूरी जाँच परताल में जुटे को हैं जो जिम्मेदार अधिकारी हैं लोकल एडिमिस्रेशन के वो भी अपने इसतर पर जाँच कर रहे हैं और सबसे बढ़ी बात किये है कि जो हाथशे के बाद से जो पट्री से डिब्बे उतरे थे, उनकी तस्वीरें देखे करके आपको बता दें कि 8 से 10 डिब्बे जो है पट्री से उतर गए ते, और इसके बाद वहाँ पर जो लोग उसमें सवार थे, वो लोग उतर गए, कई व पैदल ही अपने समानों को लेकर चलने लगे लेकिन फिलाल सरकार ने इस पुरे हाथ से को काफी गंभीरता से लिया है। तो यहाँ पर वो बीच के जो चार-पांच डिब्बे थे वो तो कहीं पट्री से उतरे ही साथ ही साथ आपको बताएं कि जो आगे पीछे जो जो जॉइंट के डिब्बे थे वो भी पट्री से उतर गए। तेजी रती से किया गया लेकिन सवाल के है कि क्या कोई साज़िष की बूज इस तरीके से लोको पाइलेट ने इशारा किया है। क्या जो धमाके की आवाज सुनाई दी, वो धमाके की आवाज किसकी थी, कहां से धमाका हुआ, कहां से वो आवाज आई, और लोको पाइलेट उसके बाद क्यूं सहज अपने आपको महसूस करने लगा, अब ATS कहीन कहीन तमाम परतों से परदा उटाएगी और उसके बाद अबरूक और हादसे का सच क्या है?